तो यारो कैसे सब कुछ ठीक चल रहा है? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक हो गए। देखो ये अभी भी मुझे ऐसा फीलिंग क्यों आ रहा है कि ये मैं बहुत बड़ी गलती कर रहा हूँ, अंदर से थोड़ा ऐसा धक धक हो रहा है। नहीं मतलब YouTube का डर तो है ही। लास्ट टाइम जब मैंने अमेरिकन पाई के ऊपर वीडियो बनाई थी तो फिर उसको मुझे छह बार अपलोड करके डिलीट करना पड़ा था। लेकिन है ना, आज की वीडियो में मुझे ऐसा डर लग रहा है कि मैं बहुत सारे मासूम लोगों को बिगाड़ने वाला हूं जिन्होंने ये movie नहीं देखी अब तक, या फिर देखा है लेकिन बताना नहीं चाहते। अरे शर्माओ मत, सब अपने ही लोग हैं। मतलब ऐसे ही थोड़ी ये movie बार बार netflix के ट्रेंडिंग पे आती जाती रहती है। अब लोग इसको देखते हैं तभी तो netflix पे चर्चा में है। लेकिन है ना, मुझे अभी भी लग रहा है कि ये बहुत बुरा आइडिया है। देखो अभी अगर आप लोगों को ऐसा क्वेश्चन पड़ रहा है ना कि ये एक्चुअल में fifty shades of grey है क्या, मतलब ग्रे कलर के थोड़ी पचास शेड्स होते हैं, पिंक के होते होंगे लेकिन ग्रे के नहीं होते। तो देखो 365 डेज के चर्चा में आने से पहले जो हॉर्नी टीनेजर्स थे वो किसका नशा कर रहे थे? Fifty shades of grey का। और ये बात मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे बोल सकता हूँ, क्योंकि मैंने भी इसको टीनेज में ही देखी थी, लेकिन मुझे इसकी स्टोरी याद नहीं। बाकी सब याद है लेकिन स्टोरी याद नहीं। वेट, मैंने शायद पिक्चर का एंड तक नहीं देखा आज, ये मत पूछना क्यों और कैसे। लेकिन है ना, देखो जो आज के टाइम में टीनेजर्स हैं जिनका दिमाग अभी विकसित हो रहा है, उनको मैं दो टिप्स देना चाहूंगा। पहला कि इसको मत देखो, क्योंकि ये एकदम स्ट्रिक्टली हार्डकोर 18 plus movie है। लेकिन है ना, इसी के साथ साथ मुझे एक बात पता भी है कि बहुत सारे मेजोरिटी लोग ऐसे होंगे जो इस movie को इसीलिए देखेंगे क्योंकि ये 18 plus है। वो खुद नहीं 18 plus, लेकिन 18 plus पिक्चर जरूर देखेंगे। दूसरी टिप ऐसी कि fifty shades of grey movie के अंदर जो कुछ भी दिखाया है ना, मतलब लिटरल मारा मारी, उसको ज्यादा दिमाग पे मत ले लेना। मैं पिक्चर का नाम धीरे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि घर में शूट कर रहा हूँ और पता नहीं कैसी आदत लग गई मुझे कि आप लोगों से एकदम फ्रीली सब कुछ discuss कर सकता हूँ, लेकिन घर वालों के सामने बहुत ज्यादा ऑकवर्ड हो जाता है। बात को समझो। मैं बोल रहा था कि movie के अंदर जो कुछ भी हमको घटनाएं दिखाई हैं वो काल्पनिक है, उससे इन्फ्लुएंस मत हो जाना। क्यों? क्योंकि भैया पिक्चर में वो इंसान बिलियनर है, आप नहीं। कॉन्ट्रैक्ट बना के सारा काम वो कर सकता है, आप नहीं। रियलिटी से बहुत ज्यादा दूर है ये पिक्चर। अगर गर्लफ्रेंड ने नहीं दिया तो फिर चुपचाप सुलाना ही पड़ता है, नो अदर ऑप्शन। लेकिन देखो, भले ही आपको आज तक अपनी जिंदगी में प्यार मिला हो या ना हो, लेकिन आज मिलेगा। पूछो कैसे? नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको दबा दो जोर से, फिर हम बंदोबस्त कराते हैं, गुरुजी आएंगे और उनका प्यार आपको जरूर दिलाएंगे। देखो भले ही लोग कुछ भी बोले इस पिक्चर के बारे में, लेकिन अगर आपने इस movie को खत्म किया, जो कि आप एक बार में बैठ के तो कर ही नहीं पाओगे, लेकिन फिर भी मान लेते हैं कि आपने इस पिक्चर को पूरा खत्म किया, तो फिर उसके बाद आप दो चीजें सर्च जरूर करोगे। पहला डकोटा जॉनसन और दूसरा love me like you do. क्योंकि भले इस movie के अंदर बाकी सारी चीजें अच्छी हो या ना हो, लेकिन जो साउंड ट्रैक है एकदम किलर कड़क। बहुत सारे लोगों को तो ये तक नहीं पता होगा कि love me like you do जो गाना वो लोग इतना ज्यादा सुनते हैं वो इस पिक्चर का है। देखो वीडियो में अभी तक मैंने मजाक तो बहुत कर लिया, लेकिन ऑन अ सीरियस नोट एक बात बोलना चाहूंगा कि इस movie के अंदर जो आइडियाज प्रेजेंट किए गए हैं मैं उसको सपोर्ट नहीं करता। भले ही movie के नाम में उन्होंने ग्रे शेड्स वाला ये वर्ड डाल दिया हो, लेकिन movie के अंदर जो लीड मेल है उसकी मेंटालिटी या फिर उसकी मानसिकता सही नहीं है। वैसे तो आप लोगों को शायद ही मौका मिलेगा उससे इन्फ्लुएंस होने का, क्योंकि movie की जब स्टोरी चलती है तो उसमें मजा नहीं, और जब मजा चलता है तो फिर उसके अंदर स्टोरी की जरूरत नहीं। यहाँ पे ना आप लोगों को मैं अश्लील लग रहा हूँ क्योंकि मैं इसके ऊपर बात कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग एक बात ध्यान दो कि जब ये movie रिलीज हुई थी तो फिर उस टाइम पे भी लोगों ने इसको देखा था, आज भी देखते हैं, इसलिए इस movie के और भी दो पार्ट्स निकले हैं। लेकिन जब मुझसे ये पहला पार्ट ही खत्म नहीं हो रहा तो फिर आगे के दो कैसे देखूं? मैं यहाँ पे खुद की शपथ लेके बोलता हूँ कि मैंने आज तक इसका सेकंड और थर्ड पार्ट का एक भी सीन नहीं देखा है। हिम्मत ही नहीं हुई भाई, हिम्मत की तो बात ही छोड़ दो। इस गेम के अंदर जो पहले लेवल का डिफिकल्टी है वही जब मुझसे क्लियर नहीं हो रहा तो फिर मैं आगे के लेवल्स कैसे पार करूं। ये movie ना बेसिकली एकदम हार्डकोर एक्शन movie है। अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी ठरक है ना तो फिर इसके अंदर का एक्शन देखने में आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। लेकिन उस एक्शन को जस्टिफाई करने के लिए एक मासूम लड़की के ऊपर जितने सारे अत्याचार होते हैं, ना ना ना, हमको मंजूर नहीं। तो इसीलिए हम जो है इस पिक्चर की स्टोरी करते हैं कैंसिल। जो रह गया क्या बात है। अब मुझे समझ में आ रहा है कि यूट्यूब भी परेशान होकर वीडियोस क्यों नहीं क्लियर करता। लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही कि इस movie के लिटरल फैन क्लब्स भी बन चुके हैं। कुछ टाइम पहले ना मैंने एक बात बोली थी जो कि यहाँ पे वापस से रिपीट करना चाहूंगा कि इंसान को जब आप अकेला छोड़ दोगे ना तब उसके अंदर का असली जानवर बाहर निकल के आता है। सबके सामने तो बहुत शरीफ बनेगा कि मैं तो सिर्फ hollywood की एक्शन मूवीज देखता हूँ, लेकिन एक बार वो अकेला पड़ा तो फिर भैया वो एक्चुअल में hollywood की एक्शन मूवीज देखता है। समझ रहे हो, समझ रहे हो, इंग्लिश में एक्शन का मतलब समझ रहे हो। देखो वैसे तो इंडिया में एक्शन देखना बैन है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अगर एकदम हाई बजट वाली एक्शन movie देखनी होती है तो फिर वो चलाते हैं fifty shades of grey. मैं इसके ऊपर वीडियो तो बना रहा हूं, लेकिन मुझे पता है कि मेरे साथ साथ और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस movie को देखा है लेकिन पूरा नहीं, इसकी स्टोरी भी याद नहीं, लेकिन जो चीज याद रहनी चाहिए वो जरूर याद है। तो अगर आप उन लोगों में से हो तो फिर नीचे comment सेक्शन में जरूर बताओ कि हाँ भाई मैं हूं, शर्माना नहीं। जब कम्युनिटी पोस्ट पे आके अंशिका सिंह खुद बोल सकता है कि मैं पंद्रह साल का हूं लेकिन फिर भी मैंने तीनों पार्ट्स देखे, तो फिर आपको किस बात की शर्म। लेकिन मुझे नहीं पता था कि अंशिका लड़कों का भी नाम होता है। यही वो लोग हैं जो आगे चल के एंजल प्रिया <laughs> बनते हैं। इस movie को लेके मेरे फाइनल थॉट तो ऐसे है कि मैं इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता, आप बिल्कुल भी मत देखो, एकदम बकवास है, सीरियसली बोल रहा हूँ, हंसो मत, अच्छी पिक्चर नहीं है ये। हम इस देश के एकदम जिम्मेवार नागरिक है यार, हम ऐसे पिक्चर कैसे सजेस्ट करेंगे? हम जो है हम गंदी बात को प्रमोट करेंगे, देसी, made in India, made for India. अब इससे पहले कि यूट्यूब जाग जाग मैं निकलता हूँ, लेकिन देखो एक दिन अगर यूट्यूब के मन में आ गया उसने मेरा पूरा चैनल उड़ा दिया तो फिर आप लोग मुझे कॉन्टेक्ट कैसे करोगे? Instagram पे। ऐसा ही मजा आप लोगों को वहां पे भी मिलेगा, तो फिर फॉलो कर लेना। बाकी आपसे मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।